पप्पू से लेके पनौती तक राहुल गांधी की मानसिकता का पता चल गया। वो लोग जो कहीं थोड़ा उम्मीद लगा के बैठे थे कि मोदी जी का विकल्प वो हो सकते हैं, लेकिन उन्हें अब समझ में आ जाएगा मोदी जी का विकल्प तो कभी नहीं हो सकते, किसी भी हालत में नहीं। मुझे नहीं लगता अभी कुछ सालों तक तो कभी नहीं हो सकते। पनौती और पप्पू का क्या मेल है, इस पे मैं बात करूँगी अपनी वीडियो के माध्यम से। नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत आपका मेरे चैनल नंदिनी जो मैं हूँ नंदिनी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बाबा केदारनाथ, जय देवभूमि उत्तराखंड। क्योंकि आज हम बात करेंगे देवभूमि उत्तराखंड की। इकतालीस मजदूर इतने दिनों के बाद सुरक्षित बाहर निकल आए। और सबसे पहले मैं उनके हौसले को नमन करना चाहूँगी। सारे जितने भी मजदूर बाहर निकले उनके हौसले को मैं नमन करना चाहूँगी। उनकी हिम्मत की जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। इस तरह के माहौल में ज़्यादातर क्या होता है, हम हमारे यहाँ हिंदुस्तान में सभी को पता है भगदड़ थोड़ा देर में मच जाती है, सबको अपनी जान बचाने की पड़ी रहती है। लेकिन उन लोगों ने बहुत ही संगठित तरीके, बहुत ही सकारात्मक एक नज़रिया अपनाया, सकारात्मक दृष्टिकोण, सकारात्मक सोच के साथ भगवान के भगवान पे भरोसा किया, बाबा केदारनाथ पे भरोसा किया, अपने घर वालों की दुआओं पे भरोसा किया और एक संगठित जो परिवार हम दुआएँ करते हैं और अपने देश पे, अपनी सरकार पे जो उन्होंने भरोसा किया, उस पे खरे उतरे और वो सुरक्षित बाहर आ गए। जो मैं बात कर रही हूँ, भावनाएँ, भगवान, ये सब चीज़ें होती हैं। ये जो बात आज प्रधानमंत्री ने जो बातें आज मजदूरों से की, उन बातों से ये बातें ये ये चीज़ें साबित होती है सनातन की कि अपनों की दुआओं में कितनी ताकत होती है, भगवान पे कितनी आ, कितना विश्वास करें तो भगवान पे आ, पे भरोसा करके हमें कितनी हिम्मत मिलती है, उसमें कितनी ताकत होती है भगवान के प्रति। अगर हम हमेशा सोचते हैं कि भगवान है, अपने घर वालों की दुआओं पे हम भरोसा करें, अपनों पे भरोसा करें, संगठित परिवार पे हम, ये सब बातें आज प्रधानमंत्री मोदी जी ने कही मजदूरों के साथ। इस तरह से मुझे नहीं लगता किसी प्रधानमंत्री ने इस तरह से बातें की होगी कभी भी इस तरह के हालात में। और ये कृपा ही तो थी जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज बोला उन्हें कि ये बाबा केदारनाथ जी की कृपा है, ये उनकी कृपा ही तो ही तो थी। इकतालीस मजदूर इतने दिनों के बाद सुरंग से बाहर आए और उनको खरोच तक नहीं आई, हल्की फुल्की चोट तो आ, को छोड़ के सब सुरक्षित थे। प्रधानमंत्री ने ये भी कहा कि डॉक्टरों ने बोला कि इनको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
तो ये भरोसा, ये विश्वास अपने भगवान के प्रति, अपनों की दुआओं के प्रति, यही बात आज मोदी जी ने की और यही बात मोदी जी की दूसरे प्रधानमंत्रियों से बिल्कुल अलग। एक प्रधानमंत्री का रवैया जब होता है बिल्कुल अलग होता है, लेकिन इस तरह के हालात होते हुए एक परिवार के सदस्य की तरह बन जाते हैं। आपका कभी हौसला बढ़ाते हैं, कभी आपको दुआएँ देते हैं। ये, यही बात मोदी जी की बिल्कुल को अलग करती है और प्रधानमंत्रियों से। आज तक किसी प्रधानमंत्री ने मुझे नहीं लगता इस तरह से बातें की होगी। और यही बात मजदूरों ने भी वहाँ पे कही कि हमारे सरकार का सहयोग था, सर, हमारी राज्य सरकार ने सहयोग दिया। केंद्र सरकार, भले ही प्रधानमंत्री वहाँ नहीं थे, उनका की पूरी टीम वहाँ पे उन्होंने उन्होंने भेजी हुई थी, सब कुछ पल पल की खबर वो ले रहे थे। लेकिन हर चीज़ में राजनीति करना, लोगों की मौत पे भी राजनीति करना, मैं तो ये सोच रही हूँ कि वो लोग जो चाह रहे थे कि वो लोग कुछ लोग वहाँ पे, वो वहाँ से ज़िंदा नहीं और हम राजनीति करें और हम जीते, हम आ, फिर सत्ता पे आ जाए। इनमें बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे बड़े बड़े पत्रकार भी हैं। राहुल गांधी का नाम सबसे ऊपर आता है। क्यों कह रही हूँ मैं, पप्पू से लेके पनौती तक का सफ़र राहुल गांधी का आ, क्या दर्शाता है? राहुल गांधी को पप्पू नाम दिया, चाहे जिसने भी दिया, खासकर मुझे लगता कोई कहता भारतीय जनता पार्टी वालों ने दिया, जिसने भी दिया, खैर उनको पप्पू नाम पप्पू नाम संकेत करता है एक भोलेपन की तरफ़ कि एक भोलापन है, एक मासूमियत उनके अंदर है, वो बड़ा भार नहीं संभाल सकते, मतलब इस तरह से पप्पू शब्द ये होता है। लेकिन जो उन्होंने शब्द पनौती इस्तेमाल किया अपने देश के प्रधानमंत्री के लिए, सिर्फ अपनी गंदी राजनीति को चमकाने के लिए, उससे आज हमें पता चल गया कि ये मानसिकता कितनी घटिया और कितनी खतरनाक हो सकती है अगर बाई चांस वो कभी हमारे देश के प्रधानमंत्री बनते हैं तो। क्योंकि मैं सुन रही थी कहीं पे कि उन्होंने ये बोला कि प्रधानमंत्री वहाँ जाएँगे नहीं, कैमरा जाएगा, कैमरामैन पहले जाएँगे, न्यूज़ चैनल वाले जाएँगे, तब मोदी जी की फोटो आएगी, तब मोदी जी वहाँ पे जाएँगे। राहुल गांधी जी कहीं भी कहीं तो शर्म कर लो, कहीं तो बोलने से पहले सोचो। हमेशा जब लोग आपको पप्पू बोलते थे तो हमें लगता था पप्पू कोई बात नहीं, हो सकता है उनके अंदर वो परिपक्वता ना हो एक राजनेता की, एक एक बड़े पद को संभालने की। हमने कभी उसका मतलब गलत नहीं समझा, लेकिन ये पनौती शब्द जो आपने प्रधानमंत्री के लिए इस्तेमाल किया, इसके बाद हम आपकी मानसिकता का पता चल गया कि ये मानसिकता, पनौती वाली मानसिकता आपकी कितनी जहरीली है और कितनी खतरनाक हो सकती है हमारे देश के लिए। अगर आप इस देश के कभी दुर्भाग्य से प्रधानमंत्री बने तो। इतने मुश्किल हालात में इकतालीस जिंदगियाँ अंदर ज़िंदगी और मौत के लिए की जंग लड़ रहे थे, जबकि हालाँकि बाबा केदारनाथ जी की बहुत ही असीम कृपा रही कि वो सुरक्षित बाहर आ गए और हमारी सरकारों की मदद। और मैं जो सुन रही थी उन्हें मजदूरों को, उन्होंने कहा बी के सिंह, उनका भी नाम खास कर लिया। मोदी जी ने तो ये भी बोला कि आज उन्होंने अपना पूरा मिलिट्री वाला दमखम दिखाया। जिस तरह से मोदी जी एक घर के सदस्य की तरह बात करते हैं, उसके बाद आप उनकी, उनसे इस तरह से इस तरह की सोच रखते हो। राजनीति करना एक अलग चीज़ है, कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। जो हम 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 भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं, हम भी जहाँ गलत होता है हम बोलते हैं कि यहाँ पे गलत है, क्योंकि कोई पार्टी हमारी स्तर थोड़ी हमने देश को नेताओं के हाथ में अगर देश देते हैं तो अपनी सुरक्षा के लिए, अपने विकास के लिए देते हैं। आप भी, आपकी भी ज़िम्मेदारी बनती है, जनता ने आपको भी चुन के भेजा है, लेकिन आपकी घट, अपनी घटिया मानसिकता को मत दिखाओ, अपनी जहरीली मानसिकता का प्रदर्शन हर जगह मत करो। कृपा रही भगवान जी की, कृपा रही बाबा जी भोलेनाथ केदारनाथ जी की, उनके अपनों की दुआओं की, सरकार की मेहनत, केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की, खासकर सब कह रहे हैं धामी जी ने हमें बहुत मदद की है। और अब ये लोग ये सुनना चाहते हैं, कहीं से भी शब्द निकालेंगे कि कहीं से ये सुनने को मिल जाए कि सरकार ने यहाँ पे कोताही कर दी थोड़ा, ताकि हम रायता फैलाएँ, ताकि हम घटिया राजनीति करें। इस तरह से राजनीति नहीं होती। राजनीति एक अलग चीज़ है, तुम तो इंसान ही नहीं बन पा रहे, कम से कम इंसान तो बन जाओ। बहुत सारे लोग हैं बड़े बड़े पत्रकार, जो बड़े बड़े पत्रकार पत्रकारिता का खुद ही ईमानदारी का तमगा लिए बैठे हुए हैं, वो इसी ताक पे लगे हुए थे। शर्म आती है ऐसी पत्रकारिता से, शर्म आती है ऐसे नेताओं से। तुम चाहे विपक्ष में हो, तुम सरकार को पसंद नहीं करते हो, लेकिन तुम्हारी सोच देश हित में तो होनी चाहिए ना। अभी एक प्रज्ञा के पन्ने के नाम से एक पत्रकार आती है, यूपी में बच्चों को बोलती है, बच्चों तुम वो किसी मांग के लिए बच्चे सर बैठे हुए थे धरने पे लड़कियाँ, तो वो कहती है आप क्यों सरकार के खिलाफ ये लड़कियाँ बैठी हुई हैं। वो बच्चे उठ के बोलते हैं कि नहीं, हम सरकार के खिलाफ नहीं है, हम सरकार से अपने के सामने अपनी मांगे रख रहे हैं। वो जबरदस्ती कहती है नहीं बात तो एक ही है बेटा, आप सरकार के खिलाफ बोल प्रदर्शन कर रहे हो। उन्होंने कहा दो चीज़ों में फर्क होता है, सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करना, सरकार के सामने अपनी मांगे रखना। निश्चित रूप से हमने अगर सरकार चुनी है तो हमारी, हमारा हक बनता है, हमारा अधिकार है हम सरकार के सामने अपनी मांगे रखें।
लेकिन ये पत्रकार ज़बरदस्ती राजनीति में घुसने की कोशिश करते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हम ईमानदार पत्रकार हैं। शर्म कर लो, अपने पैसे को बचा लो। जो भी कर रहा है इस तरह की घटिया पत्रकारिता, घटिया राजनीति, थोड़ा बचा लो अपने आ, पैसे को, इंसानियत को। चलो राजनेताओं का तो ये काम होता है, इधर का उधर करेंगे तो उनको फ़ायदा होगा, पत्रकारिता तो ये नहीं कहती। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत पत्रकार ऐसे हैं जो अपने आप को ईमानदार कहते हैं। हम देखते हैं वो किस किस तरह की वीडियोज बनाते हैं ईमानदारी के नाम पे। बहरहाल जो भी है, हमारे जो इकतालीस मजदूर फंसे हुए थे वो बाहर आ गए। लाख लाख धन्यवाद बाबा केदारनाथ जी की कृपा से सारे सुरक्षित बाहर आ गए। यही ताकत है सनातनी की, यही ताकत, यही ताकत। काम कुछ भी करो लेकिन हमारा विश्वास है। जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री ने बोला, आपके अपनों की दुआएँ, आपके अपनों का किस जो सोच है संगठित, जो सोच अच्छी सोच के साथ आप अंदर रहे और बाबा केदारनाथ जी की कृपा रही। हम इन चीज़ों में विश्वास करते हैं और यही मोदी जी करते हैं। यही मोदी जी सबके सामने बोल रहे थे, इसीलिए मोदी जी सबसे अलग है। तो मैं कहना चाहूँगी ऐसे लोगों से थोड़ा सा शर्म करो। हर जगह राजनीति गंदी राजनीति या हर जगह गंदी पत्रकारिता नहीं होती है। जय बाबा केदारनाथ, जय हिंद, जय भारत।